नमस्कार, वंदे मातरम। मैं BaldevLakhan SINGH RAJPUT, durg, Chhattisgarh से। आज हम लोग बात करने, करने वाले हैं Generating Function मतलब जनक फलन के सेकेंड टाइप के बारे में। सेकेंड टाइप का मेरे कहने का सेंस ये है कि टाइप वन ही है, बट ये जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल नंबर टू है। इससे पहले, ये वीडियो देखने से पहले मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, उस लिंक में आपको जो फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने बताया था Generating Function का, उसके बारे में आपको डिटेल्स मिल जाएगी। ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको इस जो पिछले क्लासेस में जो मैंने बताया था उसको एक बार रिपीट कर देता हूँ। Generating Function का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया था अब्राहम डी मोइवर ने। इन इस कॉन्सेप्ट में उन्होंने ये बताया था कि अगर कोई भी टर्म ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक जब होता है तो उसे कैसे सॉल्व किया जाता है। ये जो पार्ट है वो Discrete Mathematics का पार्ट है, अलग-अलग यूनिवर्सिटी में ये अलग-अलग नाम से आता है। तो आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो टाइप वन के सेकंड एग्जाम्पल के बारे में है। जो इससे पहले जो मैंने आपको फर्स्ट टाइप बताया था या फर्स्ट टाइप का जो एग्जाम्पल नंबर वन बताया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो बाउंड्री कंडीशन होती है वो अगर एक बाउंड्री कंडीशन दिया हो तो उस सिचुएशन में Generating Function या जनक फलन को कैसे सॉल्व करते हैं। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो टाइप वन का सेकंड एग्जाम्पल है, जिसमें मैं ये बताऊंगा कि अगर दो बाउंड्री कंडीशन दिया गया है, मतलब दो सीमा प्रतिबंध दिए गए हैं, तो उन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन आपका आता है, जनक फलन विधि का प्रयोग करके निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए। Solving the following equation with the help of generating function method. अब देखिएगा क्वेश्चन आता है A R minus six A R minus one plus A R A R minus two is equal to zero. यहां पर जो बाउंड्री कंडीशन दिया गया है वो दिया गया है A naught is equal to zero और A one is equal to four. अगर यहां पर दो बाउंड्री कंडीशन दिया हुआ है, इसका मतलब है जो आर का वैल्यू है वो greater than equal to two होगा। अगर यहां पर एक बाउंड्री कंडीशन दिया रहता तो हम इसको लिखते हैं R greater than equal to one. इससे पहले वाले एग्जाम्पल में मैंने वही बताया था आपको। अगर यहाँ पर आर की वैल्यू नहीं दी गई है तो यहाँ अगर दो वैल्यू दिया है तो हमको r greater than equal to two लेना होता है। अब देखिएगा गिवन that, सबसे पहले क्वेश्चन को लिख दीजिए। Generating Function का जो फॉर्मूला है ये इससे पहले मैं आपको बता चुका हूं पहले वाले एग्जाम्पल में कि जी जेड बराबर होता है आर बराबर zero to infinite A R Z to the power R. अब जो बाउंड्री कंडीशन लिया गया है क्वेश्चन में वो A naught A one is equal to four. अगर आप ध्यान दें तो यहां तक मैंने सिर्फ क्वेश्चन को अरेंज करके लिखा है और यहां पर Generating Function का फॉर्मूला लिखा है। इसके बाद हमको करना क्या है, यहां पर चूंकि दो बाउंड्री कंडीशन दिए हैं, मतलब r की वैल्यू हो जाएगी ग्रेटर देन इक्वल टू टू, तो हमको करना यह है कि r is equal to two to infinite z to the power r का मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर वन में करना होता है। तो जहां जहां पर भी ये तीनों स्पॉट पर हम क्या करेंगे, r बराबर टू से लेके infinite z to the power r का मल्टीप्लाई कर देंगे। जीरो के साथ करने पर वैल्यू सेम रहेगी। तो देखिएगा यहाँ पर r बराबर two to infinite a r z to the power r minus six r बराबर two to infinite a r minus one z to the power r plus eight r is equal to two to infinite a r minus two z to the power r, इतना ही आया है। अब मैं r की जगह जैसे ही टू रखूंगा तो यहाँ पर देखिएगा टू और टू आएगा तो a two z to the power two, जैसे ही मैं थ्री रखूंगा तो आएगा a three z to the power three. इसको मैं इन्फिनिट टर्म तक कर सकता हूँ। चूंकि मुझे जेड जी का फॉर्मूला अगर इसको बैलेंस करना है तो यहाँ पर जेड जी के फॉर्मूले में आपको याद होगा ये होता है a naught z to the power zero, a one z to the power one, a two z to the power two, इस तरीके से होता है। तो उसको बैलेंस करने के लिए चूंकि ये जो फॉर्मूला है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, a two z to the power two से स्टार्ट हो रहा है, तो मैंने क्या किया, a naught z to the power zero और a one z to the power zero को जोड़ा है। अगर मैं इसको ऐड करता हूँ तो मुझे इसको सेपरेट भी करना पड़ेगा। फिर देखिएगा इस सिक्स को मैंने एज इट इज लिखा, आर बराबर टू से इन्फिनाइट मैंने एज इट इज लिखा, a r minus one z, अब देखिएगा z to the power r है, अब मुझे इसको और z to the power r मतलब इसके बेस में जो क्वांटिटी है वो और यहाँ पर जो z की पावर में उसको बैलेंस करना है। तो बैलेंस कैसे करूंगा, आर माइनस वन करूंगा तो मेरे को प्लस वन करना पड़ेगा ताकि मैं इसको बैलेंस कर सकूं। प्लस एट मैंने एज इट इज लिखा, आर बराबर टू से infinite z to the r minus two, जैसे मैंने यहाँ पर आर माइनस वन को बैलेंस किया तो अगर यहाँ पर आर माइनस टू है तो यहाँ पर भी मुझे माइनस टू और प्लस टू करके इसको बैलेंस करना पड़ेगा। अब देखिएगा यहाँ पर देखते हैं, ये जो a naught z to the power naught है इसको मैं सामने लिख दूंगा और a one z to the power one है इसको भी सामने लिख दूंगा और इसको एज इट इज मैं क्या कर दूंगा, लिख दूंगा। अगर देखिएगा माइनस यहाँ पर क्या है, ए नॉट किसी की भी पावर जीरो हो तो वैल्यू वन हो जाता है, a one z to the power one को मैंने लिख दिया a one z minus six को मैंने एज इट इज लिखा हुआ है। अगर आप ध्यान दें तो अगर बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाता है, तो मैंने क्या किया, जेड आर माइनस वन को एज इट इज लिखा into z to the power one. Similarly यहां पर भी a r minus two z to the power r minus two को एज इट इज लिखा। यहां पर देखिएगा मैंने पावर टू किया था तो अगर बेस सेम होगा तो पावर ऐड हो जाता है। अब देखिएगा यहां से लेकर यहां तक मतलब a naught z to the power naught से लेकर इनफिनाइट टर्म तक इसको हम कैसे लिख सकते हैं, a r z to the power r. आप क्रॉस चेक करना चाहें तो आर की जगह जीरो रखेंगे तो पहला टर्म आएगा, समेशन की वजह से प्लस लिखेंगे, आर की जगह वन रखूंगा तो दूसरा टर्म आएगा, समेशन की जगह प्लस लिखेंगे। अब देखिएगा ए नॉट को मैंने एज इट इज उतारा है, ए वन जेड को एज इट इज लिया है, माइनस सिक्स जेड, यहां पर देखिएगा जेड को मैं बाहर निकाल दूंगा तो सिक्स जेड आर बराबर टू से infinite a r minus one z r minus one plus यहां से जेड स्क्वायर को कॉमन निकाल दूंगा। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि इस पावर और बेस को क्या कर सकूं, बैलेंस कर सकूं। अब देखिएगा इस पूरे का वैल्यू Generating Function के फॉर्मूले से जेड ऑफ जी हो, जी ऑफ जेड होता है, ए जीरो को एज इट इज लिखा है, ए वन जेड को एज इट इज लिखा है, माइनस सिक्स जेड को एज इट इज लिखा है। अगर मैं इसे एक कम करूं तो मुझे यहां पर बेस में भी एक ऐड करना पड़ेगा और पावर में भी एक ऐड करना पड़ेगा। फिर देखिएगा एट जेड स्क्वायर इंटू, अब अगर यहाँ पर मैं दो कम कर दूँ, टू कम या टू लेस देन कर दूँ, तो यहाँ पर भी मुझे टू प्लस करना पड़ेगा, यहाँ पर भी टू प्लस करना पड़ेगा। जी ऑफ जेड मैंने एज इट इज लिखा है, A one naught A one Z को एज इट इज लिखा है, सिक्स जेड को एज इट इज लिखा है। ये plus one minus one cancel हो जाएगा, A R Z to the power R plus eight Z square R बराबर जीरो टू इन्फिनाइट, यहाँ पर ये दोनों कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा A R Z to the power R. मैंने इसको एज इट इज लिखा, जी ऑफ जेड को, A naught A one Z को, माइनस सिक्स जेड को। अब देखिएगा आर की जगह मैं वन रखूंगा, पहला टर्म मिलेगा A one Z one, R की जगह टू रखूंगा मिलेगा ए टू जेड स्क्वायर, ऐसा इन्फिनाइट टाइम तक आएगा। चूंकि मुझे Generating Function या जनक फलन के लिए बैलेंस करने के लिए मुझे फॉर्मूले में ए नॉट जेड नॉट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर फॉर्मूला है ए वन जेड वन से और वो यहाँ पे मेरे को दिखाई दे रहा है। तो मैंने क्या किया, A one Z to the power naught my sorry मैंने क्या किया, A zero Z zero minus A naught Z naught Z naught लिख के इसको बैलेंस किया। उसके बाद देखते हैं प्लस एट जेड स्क्वायर को मैंने एज इट इज़ लिखा हुआ है और ये जो पूरा फॉर्मूला आप देख रहे हैं वो है जी ऑफ जेड का। अब देखिएगा जी ऑफ जेड को मैंने एज इट इज़ लिखा, ये क्वांटिटी जो है ए नॉट और A one Z as it is उतारा, फिर सिक्स जेड को मैंने एज इट इज़ लिखा। अब देखिएगा A naught Z to the power zero को मैं इसके साथ प्लस कर दूंगा, क्यों? क्योंकि जी ऑफ जेड का फॉर्मूला जो बनता है वो A naught Z to the power zero से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जाता है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, A naught Z to the power zero को इसके साथ ऐड कर दिया और जो माइनस वाली क्वांटिटी है इसको पीछे लिख दिया। अब देखिएगा ये क्वांटिटी मैंने एज इट इज़ लिखी है, जी जेड लिखा हुआ है। अब देखिएगा जी ऑफ जेड का वैल्यू मैंने एज इट इज लिखा, ए नॉट का वैल्यू एज इट इज लिखा, माइनस ए वन जेड का वैल्यू एज इट इज लिखा, six Z as it is आएगा। अब देखिएगा ये जो पूरा वैल्यू है वो हो जाएगा आर बराबर zero to infinite A R Z to the power R का वैल्यू, सिक्स जेड का जब मैं अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये माइनस माइनस हो जाएगा plus six Z A to the power A to A की A naught Z to the power zero का वैल्यू होता है वन। अब देखिएगा एट जेड स्क्वायर को मैंने एज इट इज लिखा है, जी जेड को मैंने एज इट इज लिखा है और क्या कर दिया, इज इक्वल टू जीरो कर दिया। अगर आप यहां से देखें तो इस पूरे की जगह मैं चाहूं तो क्या लिख सकता हूं, जी ऑफ जेड लिख सकता हूं। अब देखिएगा मेरे पास जो तीन स्पॉट हैं उसमें G of Z, G of Z और जी ऑफ जेड है, तो इन तीनों जगहों से मैंने जी ऑफ जेड को कॉमन ले लिया, बचेगा eight Z square minus six Z plus one. अब देखिएगा ए नॉट का वैल्यू क्वेश्चन में देखिएगा ए नॉट का वैल्यू कितना दिया हुआ है वन, तो मैंने ए नॉट की जगह लिखा वन। फिर देखिएगा ए वन, ए वन का वैल्यू कितना दिया है क्वेश्चन में फोर, तो मैंने ए वन की जगह पे लिखा फोर। अब देखिएगा सिक्स मैंने एज इट इज लिखा, ए नॉट की जगह पे वापस से लिखूंगा वन और जेड एज इट इज लिखा हुआ है। G of Z as it is है, ये eight Z square minus six Z plus one as it is है। यहाँ पर minus four minus four Z में से प्लस सिक्स जेड जाएगा तो बचेगा टू जेड। यहाँ पर अगर मैं बराबर के इधर लेके जाऊं तो माइनस प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और प्लस माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। ये इंटू है, नीचे आके क्या हो जाएगा डिवाइड। अब देखिएगा जी ऑफ जेड का वैल्यू ये पूरा आ जाएगा, आप लोगों ने ट्वेल्थ में आंशिक भिन्न पार्शियल फ्रैक्शन पढ़ा होगा। अब इसके आगे का जो सॉल्व करेंगे वो पार्शियल फ्रैक्शन या आंशिक भिन्न से करेंगे। आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिससे आपको पता चल जाएगा कि कहां पर क्या करना है। इसके बाद वाला मैं आपको अगली स्लाइड में बताता हूं। उससे पहले आप यहां से यहां तक लेके इसे स्क्रीनशॉट ले लें ताकि जब दूसरी स्लाइड में बताऊं तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए अब देखते हैं कि आंशिक भिन्न में इसे कैसे तोड़ा जाता है। तो यहाँ तक g of z is equal to one minus two z eight z square minus six z plus one, इस यहाँ तक हम पहले सॉल्व कर चुके थे। अब इसी इसके बाद इसे आंशिक भिन्न में तोड़ते हैं। आंशिक भिन्न में तोड़ने के लिए one minus two z upon eight z square minus six z plus one को लिखेंगे। इसको हम करेंगे ये कि जो अंश है, जो ऊपर वाला टर्म है, उसको एज इट इज़ रखेंगे, नीचे जो है वो सिक्स जेड को स्प्लिट करेंगे। सिक्स जेड को ऐसे तोड़ेंगे कि अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूं तो उस कंडीशन पे मुझे एट मिलना चाहिए और अगर जोड़ूं या घटाऊं तो मुझे सिक्स मिलना चाहिए। तो मैंने सिक्स जेड को क्या किया, minus four z minus two z में तोड़ दिया। अगर मैं इसको ऐड करूं तो मुझे सिक्स जेड मिलेगा और इंटू करूंगा तो मुझे मिलेगा एट। उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट आता होगा। तो वन माइनस टू जेड को मैंने एज इट इज़ लिखा, इन दोनों टर्म से मैंने लिखा फोर जेड को कॉमन निकाला, इन दोनों टर्म से मैंने माइनस वन को कॉमन निकाला। अब टू जेड माइनस वन को इन दोनों से बाहर निकाल लूंगा तो यहाँ पर मुझे बचेगा फोर जेड और यहाँ पर मुझे बचेगा वन। अब देखिएगा अगर मैं इन दोनों को इंटरचेंज कर दूं तो सामने माइनस लग जाएगा, इन दोनों को इंटरचेंज कर दूं तो सामने माइनस लग जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा one minus two z one minus four z. One minus two z दोनों से कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा one upon one minus four z. अब one minus one minus four z की पावर जो माइनस वन है इसको अगर मान के चलिए, सॉरी ये जो नीचे था अगर मैं इसको ऊपर ले जाऊं तो हो जाता है माइनस वन। अब माइनस वन होने के साथ ही मतलब अगर आप देखें तो one minus two z eight z square six z plus one, इसकी जगह मैं चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, one minus four z to the power minus one. मतलब ये जो इक्वेशन नंबर टू में इस पूरी वैल्यू की जगह मैंने क्या लिख दिया, पहले देखिएगा जी जेड मैंने एज इट इज लिखा इक्वेशन नंबर टू से, फिर one minus two z upon eight z square minus six z plus one, इसकी जगह पर जब मैंने इसे सॉल्व किया तो मुझे मिला वन माइनस फोर जेड की पावर माइनस वन, मैंने उसको लिखा। लिखने के बाद देखिएगा यहां पर मैं लगाऊंगा बाइनोमियल थ्योरम, द्विपद प्रमेय। द्विपद प्रमेय से वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन का फॉर्मूला होता है one plus x plus x square plus x cube plus, ऐसा आप अनंत समय तक कर सकते हैं। तो यहां पर देखिएगा x की जगह पर कितना है फोर जेड, तो देखिएगा वन मैंने एज इट इज लिखा, x की जगह लिखा फोर जेड पावर वन, फिर देखिएगा x की जगह फोर जेड स्क्वायर, ये करते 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 हम कहां तक जा सकते हैं, फोर जेड की पावर are तक।
अब देखिएगा इसको अगर मान लो मैं इसको पूरा इसके फॉर्मूले में लिखूं तो r बराबर zero to infinite A R z to the power r आता है, और यहाँ पर देखेंगे तो अगर इसको मैं समेशन के फॉर्म में लिखूं तो r बराबर जीरो से इन्फिनाइट फोर जेड की पावर r होगा। अगर मैं r की जगह जीरो रखूं तो मुझे पहला टर्म मिलेगा, r की जगह अगर मैं वन रखूं तो मुझे दूसरा टर्म मिलेगा, r की जगह टू रखूं तो मुझे तीसरा टर्म मिलेगा। समेशन का मतलब प्लस होता है, इसलिए हम प्लस लगाते चलेंगे। अब इस ब्रैकेट को अगर मैं खोल दूं तो four to the power r और यहाँ पे क्या होगा z to the power r। अब मैं कंपेयर करूंगा तो z to the power r यहाँ पर भी है, z to the power R H S में भी है, समेशन दोनों साइड पे है। तो अगर आप ध्यान देंगे तो ए आर जो है वो किसकी जगह पे आ जाएगा, four to the power r की जगह पे। तो ए आर का वैल्यू आएगा four to the power r, कब, जब boundary condition r greater than equal to two हो। तो ये जो कॉन्सेप्ट था वो जनक फलन का जो फर्स्ट टाइप का सेकंड एग्जाम्पल है। अब इससे रिलेटेड मैं आपको एक और पैटर्न बताऊंगा अगले वीडियो में, जिसमें हम लोग ये देखेंगे कि ये जो पैटर्न में अभी तक हमने जितना भी क्वेश्चन किया वो माइनस के टर्म में था, for a minus r minus one के टर्म में था, आर माइनस टू के टर्म में था। अब जो हम लोग टर्म देखेंगे जो अगले पैटर्न में वो प्लस के फॉर्म में होगा, मतलब ए आर प्लस टू के फॉर्म में होगा। तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट था वो टाइप वन का जो जिसमें बाउंड्री कंडीशन दो होती है उसके ऊपर में ये जो पूरा कॉन्सेप्ट लिया गया था। उम्मीद करता हूं आपको जनक फलन का ये कॉन्सेप्ट पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।